दोस्तो अगर आपने कड़ाई में खाना खाया है तो आपके साधी में बारिश जरूर होगी अगर आपके चपल उल्टे हैं तो आपका सर दर्दिया घर में जगड़ा होगा और अगर आपका सर किसी दूसरी के सर से टकरा जाता है तो आप दोनों में जगड़ा जरूर होगा दोस्तो ऐसे ही कई बाते आप सुनते ही होंगे तो आज इस वीडियो में कुछ ऐसे ही अंदविश्वास के बारे में बात करने जा रहे हैं दोस्तो हमारा सनातन धर्म कई लाग साल पुराना है और इस धर्म ने हमें कई वेद पुरान और गरंथ दिये हैं जो हमारे जीवन को और भी अधिक सुख में और सरल बनाते हैं हमारे वेत पुरानों में संस्क्रीति और सभयता के साथ साथ कई विज्यानिक तर्ग भी दिये हैं जिससे दोस्तो हमारे जीवन में परसानिया कम हो और हम अधिक सम्रित सुख सांती से जी सकें दोस्तो इस बात में भी कोई दोहराय नहींगे कि हमारी संस्कृति में मौझूद विज्ञानिक तत्यों को लोग आज भी अंधिश्वास की तरह देखते हैं कहीं न कहीं इसके पीछे अज सिच्छित मौजूद है कि हमें अपनी संस्कृती और सभयता के पीछे के विज्ञानिक तत्यों को बीना जाने हुए उन्हें अभी तक मानते आ रहे हैं और हमारे रिसी मौयों ने अपनी जो भी सभयता और तवर तरीके बनाए हैं उसमें बहुत बड़ा विज्ञान छुपा हुआ है जिसे आज के विज्ञानिक भी काफी हद तक मानते हैं लेकिन हम लोग उनके विज्ञान को ना समझ कर बस अंध विज्वास की तरह अभी भी उनमें विज्वास करते हैं और वेवकूफों की तरह उन्हें फोलो करते आ रहे हैं जिसका कोई अर्थ या मतलब नहीं है तो चलिए दोस्तो इन ही में से कुछ अंध विज्वास को आज समझते हैं दोस्तो आपने अकसर अपने बड़ों से यह जरूर सुना होगा कि रात में नाखुन नहीं काटना चाहिए इसमें अंध विज्वास यह है कि अगर हम रात में नाखुन काटेंगे तो हमारा नाता बुरी किसमत से जुड़ जाएगा पर दोस्तो इसके पीछे का लोजिक यह है कि पुराने जमाने में बिजली नहीं होती थी और लोगों के पास नें कटर भी नहीं होता था और नाखुन काटने के लिए वे किसी धारदार ओजार का इस्तमाल करते थे जिससे अंधेरे में नाखुन काटने पर उंगलिया कटने का खत्रा जादा रहता था इसलिए हमारे पुर्वज रात में नाखुन काटने को मना करते थे ग्रहन के समय बाहर ना लिकनना लोग कहते हैं कि ग्रहन के वक्त हमें घर से बाहर नहीं लिकनना चाहिए और ना ग्रहन लगते हुए सुर्ग्रहन को देखना चाहिए इससे हम पर बुरी तागट हावी हो जाती है जिससे हम बिमार हो सकते हैं या हमारी आखे भी खराब हो सकती है तो चलिए दोस्तों इसके पीछे के विज्ञानिक तरको जानते हैं जब सुर्ग रहन लगता है तो सुर्य और प्रिद्वी के बीच में चंदर्मा आ जाता है चंदर्मा और सुर्ग के रेडियेशन और किरने साथ में मिलकर प्रिद्वी पर पड़ती है जिससे इन दोनों की radiation और किरने आपस में मिल जाने के कारण वो हमारे लिए काफी नुकसान दायक हो जाता है जिससे अगर उस समय हम लंगी आँखों से देखने का पर्यास करेंगे तो उसकी किरने हमारी आँखों को खराब कर देती है और उसकी radiation हमारे body के vibration को भी damage कर सकती है जिससे हमारे सरीर में भयानक बीमारी भी जर्म ले सकती है और इस radiation के चलते ही उस समय जो भोजन बनाया जाता है उसमें वह radiation मिल जाती है और उस बेकार radiation के कारण वह खाना भी हमारे सरीर के लिए काफी नुकसान दायक हो जाता है दोस्तो आपने अक्सर सुना होगा कि मंगलवार और गुरुवार को बाल नहीं धोना चाहिए कहा जाता है कि इन दिनों बाल धोने से बुरे वक्त की शुरुत हो जाती है पर इसके पीछे लोजिक यह है दोस्तो कि पुराने जमाने में आज की जैसे सुवीदा नहीं थी कि एक बटन दबाया और पानी लिकनना सुरू हो गया उन दिनों में लोग अपनी जरूरत के अनुसार पानी जमा करके रखा करते थे जिसमें काफी मिलत लगती थी इस लिए वे पानी का खर्च बचाने के लिए हफते में दो बार ही बाल होते थे बैठ कर खाना खाना इसके पीछे यह अंध्विश्वासे की जमीन पर बैठ कर खाना नहीं खाने से आपके पुरवज नराज हो जाते हैं लेकिन दोस्तो इसके पीछे का लोजिक यह है कि जमीन पर एक सही पोस्चर में बैठ कर खाना खाने से आपके पेट के ओरगन सही अवस्था में रहते हैं जिससे आपकी पाचन किरिया ज्यादा अच्छे से काम करती है और खाना असानी से पच जाता है मंदिर में घंटी बजाना इसमें अद्विस्वास यह है कि मंदिर में घंटी बजाने से भगवान खुस हो जाते हैं लेकिन दोस्तों हमारे सादू संतों ने इस लोची को इसलिए बनाया था कि पहले के जमाने में ज्यादातर मंदिरों में घंटिया तामे की बनी होती थी तामे की घंटी बजाने से उसमें से निकलने वाली धावनी और कमपन सुच्म बक्टेरिया को मार देती है और हमारे सरीर के सभी चक्रों को एक्टिव कर देती है और इसकी धावनी से हमारे दिमाग के नियूरों सेटल हो जाते हैं जिससे हमारे मन में विचार कमाते हैं और हमें मानसिक सांती का अनुभव होता है और ये सब चीजे होने से हम पूर्जा अर्षना करते समय ज्यादा ध्यान लगाने लगते हैं तो दोस्तों ये थे पांच अंद विश्वास के पीछे चुपे लोजिक उमीद करता हूँ आपको ये जनकारी अच्छी लगते हो हाँ तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले